हेलो दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल Chaliye Jante hai india में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। और आज हम बात करने वाले हैं LIC share को लेकर के। दोस्तों अगर हम आज की स्थिति देखें तो काफ़ी इसकी हालत जो है ख़राब हो चुकी है। पिछले चार दिन पहले लॉन्च हुआ मंगलवार को ये शेयर, आज लगभग अठहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का नुकसान अपने निवेशकों को करा चुका है। तो अगर हम बात करें दोस्तों LIC share की कि इसको रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए या इसको बेच देना चाहिए। दोस्तों अगर हम बात करें तो ये जो शेयर अलॉट किए गए हैं सरकार के द्वारा कई तरीके से किया गया है और ये पहली बार हुआ है। दोस्तों इसमें पॉलिसी होल्डर को डिस्काउंट दिया गया है, एम्प्लॉयज़ को एलआईसी के डिस्काउंट दिया गया है और जो शेयर प्राइस है वो तो है ही। तो दोस्तों फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट के पास काफ़ी मात्रा में शेयर अवेलेबल हैं और वो इसको नहीं बेच रहे क्योंकि इनको पता है कि ये जो शेयर है ये धमाका करने वाला है आने वाले कुछ सालों में और उसको रोकने की कैपेसिटी इन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट के पास है और ये भूल चुके हैं कि इन्होंने कहीं ऐसी जगह निवेश किया भी है। तो वो दस साल के बाद ही इस अपने इन शेयरों को थोड़ा बहुत इधर उधर करेंगे। दोस्तों ये जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट है वो बैठा ही अब खरीदने के लिए है और ज़्यादा शेयर, तो वो शेयर खरीदेंगे ये बड़े-बड़े इन्वेस्टर और इसको अपने लिए एक अच्छा शेयर साबित करेंगे आने वाले टाइम पर। दोस्तों बात करें पॉलिसी शेयर होल्डर्स की, जो जिनके पास पॉलिसी है उनको भी अलॉट किए गए हैं डिस्काउंट के रूप में सरकार ने इनको ये शेयर प्राइस दिए हैं और यही जो निवेशक हैं वो नए हैं, पॉलिसी होल्डर्स जो हैं वो नए हैं और यही अपने शेयर इस डर से बेच रहे हैं कि कहीं उनको घाटा ना हो जाए। तो दोस्तों एक चीज़ आप समझ लीजिए, आप हैं पॉलिसी होल्डर, आपको भी पता है कि एलआईसी की कोई भी पॉलिसी एक या दो साल के लिए नहीं ली जाती, पंद्रह से बीस साल के लिए ली जाती है, पच्चीस साल के लिए ली जाती है, तभी उसमें कुछ बेनिफिट आपको दिखता है। तो दोस्तों शेयर बाज़ार में ऐसा क्यों नहीं आप लोग सोच रहे हैं, आप क्यों जल्दी जल्दी अपने शेयरों को बेच रहे हैं कि इस डर से कि दस से पंद्रह परसेंट का घाटा हो चुका है और आगे कोई घाटा ना हो जाए। तो दोस्तों ये शेयर बाज़ार है, यहाँ पर उथल-पुथल हमेशा मची रहती है। आप लोगों ने जो इन्वेस्टमेंट किया है वो सोचा है कि आप कुछ ही दिनों में अपने पैसों को डबल ट्रिपल कर लेंगे, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होता दोस्तों। ये शेयर बाज़ार है, यहाँ पर आपको टाइम देना ही पड़ेगा। लक बाय चांस होता है कि कुछ शेयर आपको जल्दी से प्रॉफिट दे देते हैं, लेकिन अगर आपको एक मजबूत पैसे चाहिए या अपनी आने वाली पीढ़ी के लिए कुछ अच्छा इन्वेस्टमेंट सोच रखा है आपने और अच्छी इनकम आप अपने आने वाली पीढ़ी को देना चाहते हैं, तो यहाँ पर अपने शेयर्स को ना बेचें, इसको होल्ड करके रखें। दस साल लग सकते हैं, पंद्रह साल लग सकते हैं, लेकिन आपको एक अच्छी रिटर्न LIC का शेयर ज़रूर देगा, ये आप बात जान लीजिए। और ये जितने भी बड़े-बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट हैं, इन्होंने अपना एक भी शेयर अभी तक LIC का नहीं बेचा है। ये जितने शेयर बिक रहे हैं वो सारे के सारे नए इन्वेस्टर हैं, नए निवेशक हैं, जिन्होंने पहली बार शेयर बाज़ार में एंट्री करी है और वही इस डर के मारे कि उनका सारा पैसा डूब ना जाए, इसलिए वो बेचने में लगे हुए हैं। दोस्तों, जैसे ही ये बिकने वाली जो स्थिति है वो ख़त्म होगी तो ये शेयर एक स्टेबल प्राइस पर आएगा। उसके बाद ये बड़े-बड़े फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट या निवेशक जो कि इसमें काफ़ी माहिर हैं वो ख़रीदना शुरू करेंगे और उसके बाद इसमें तेज़ी देखने को आपको मिलेगी। तो दोस्तों, आप बिल्कुल भी ना घबराएं। अगर आप मन बना रहे हैं कि अपने शेयरों को बेचना चाहते हैं तो बिल्कुल ना बेचें, क्योंकि ये आने वाले 10-15 सालों में आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट देने वाले हैं। इसलिए अपने शेयरों को बचाकर रखें और इन्वेस्ट की तरह समझें, यानी इसको 10 से 15 साल के लिए भूल जाएं, जैसे कि आपने कोई पॉलिसी खरीदी है LIC की। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। ऐसी अच्छी वीडियो और अच्छी जानकारी मैं आपको देता रहूँगा। जय हिंद, जय भारत।